असलाम आलेकुम एवरिवन वेल्कम बेक टू OSEI वोकाबूलरी चैनल आज के इस लेसन में हम आपको सिखाने जा रहे हैं सियासत के बारे में अंग्रेजी इल्फाज अगर आपको इस लेसन का पीडियेफ चाहिए तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मुझूद है और हमार अबर तोड़ीज लेसन आन डवी यूस फॉलिटिकल इंग्लिश वोकाबूलरी वर्ट इंग्लिश एंगलिश एंद अर्दो रुखने सो भाई असेंबली मेंबर ओफ प्रोविंशन असेंबली इसे हम शौट कॉम में एंटी ये भी कह सकते हैं रूकने कॉमी असेंबली मे Member of National Assembly. इसे हम short form में M&A भी कह सकते हैं. वजीर को इंग्लिश में कहेंगे Minister. मजजारत को इंग्लिश में कहेंगे Ministry. वजीर आला को इंग्लिश में कहेंगे Chief Minister. वजीर आजम को इंग्लिश में कहेंगे Prime Minister. इसे हम short form में PM भी कह सकते हैं. वजीर दिफा को इंग्लिश में कहेंगे Defense Minister. वजीर मालियात को इंग्लिश में कहेंगे Finance Minister. वजीर हार्चा को इंग्लिश में कहेंगे Foreign Minister. वजीर दाहला को इंग्लिश में कहेंगे Home Minister. मुंतहिब को इंग्लिश में कहेंगे सलेक्टिड अपलियत को इंग्लिश में कहेंगे माइनारिटी अक्सरियत को इंग्लिश में कहेंगे मिजॉरिटी मिजॉरिटी मुझाहरा को इंग्लिश में कहेंगे दिमॉंस्ट्रेशन Demonstration मुझाहरा करने वाले को इंग्लिश में कहेंगे Demonstrationist Demonstrationist हामी को इंग्लिश में कहेंगे Supporter Supporter हमायाद को इंग्लिश में कहेंगे Support Support First को इंग्लिश में कहेंगे Duties Duties हकूप को इंग्लिश में कहेंगे Rights Rights आइनी को English में कहेंगे Constitutional अवाम के मुफाद को English में कहेंगे Public Interest Public Intervest मचली से कानूनसास को इंगलिश में कहेंगे Parliament अहदे को इंगलिश में कहेंगे Designation इक्तदार को इंगलिश में कहेंगे Authority तहरीक को इंगलिश में कहेंगे Movement Ryaasati हकूमत को इंगलिश में कहेंगे State Government स्टेट गवर्मेंट रियासत को इंग्लिश में कहेंगे स्टेट स्टेट जम्हूरी मुल्क को इंग्लिश में कहेंगे डैमोक्रेटिक कंट्री डैमोक्रेटिक कंट्री जम्हूरी तरीके से को इंग्लिश में कहेंगे डैमोक्रेटिक डैमोक्रेटिक जम्हूरियत को इंग्ल को इंग्लिश में कहेंगे डेमोक्रसी, डेमोक्रसी, कौम परस को इंग्लिश में कहेंगे नैशनल इस्ट, नैशनल इस्ट, कौमी मुफात को इंग्लिश में कहेंगे नैशनल इंटरवर्स्ट, नैशनल इंटरवर्स्ट, कौमी अलामत या निशान को इंग्लिश में कहेंगे नेशनल एंबलम, नेशनल एंबलम, कोमी तराना को इंग्लिश में कहेंगे नाशनल आंथम, नाशनल आंथम, कोमी यत को इंग्लिश में कहेंगे नाशनल नालती, नाशनल नालती, कोम को इंग्लिश में कहेंगे नेशन, नेशन, कोमी को इंग्लिश में कहेंगे नेशनल, ने रियादत को इंग्लिश में कहेंगे लीड्स, रहनुमा को इंग्लिश में कहेंगे लीडर, रहनुमाई को इंग्लिश में कहेंगे लीडर्शिप, लीडर्शिप, सियासी अस्रोर सुफ को इंग्लिश में कहेंगे पॉलिटिकल इंफ्लुएंस, पॉलिटिकल इंफ्लुएंस, इस्तीफे को इंग्लिश में कहेंगे वैजिगनेशन नामसिद्की को इंग्लिश में कहेंगे नॉमीनेशन अजाद है लोग को इंग्लिश में कहेंगे लिबरल्स इंतहा पसंद को इंग्लिश में कहेंगे एक्स्ट्रीमिस्ट extremist कदामत पसंद को इंगलिश में कहेंगे conservatives फिरकापरस को इंगलिश में कहेंगे communalist नोकशाही को इंगलिश में कहेंगे bureaucracy आमरियत को इंगलिश में कहेंगे dictatorship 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 हमागीर या मुतलिक अनान को इंग्लिश में कहेंगे totalitarianism लाइल्मी या नाहवांत की को इंग्लिश में कहेंगे illiteracy illiteracy इतदाल पसंद को इंग्लिश में कहेंगे इंग्लिश में कहेंगे reactionaries अमनों इंतजाम को इंग्लिश में कहेंगे law and order तदीबी कारवाई को इंग्लिश में कहेंगे disciplinary action शक्सी हकूमत या आमराना हकूमत को इंग्लिश में कहेंगे autocracy autocracy तबस्रा करने वाले को इंग्लिश में कहेंगे commentator commentator अदम तश्यदूद को इंग्लिश में कहेंगे non-violence non-violence तहरीक अदम इहतमात को इंग्लिश में कहेंगे no confidence motion no confidence motion जिमनी इंतहाब को इंग्लिश में कहेंगे by elections By elections Amir Shahi ko English mein kehenge Aristocracy Aristocracy Namsat ko English mein kehenge Nomini Nomini Manchur ko English mein kehenge Manifesto Manifesto Itahat ko English mein kehenge Coalition Coalition Ijtamaa ko English mein kehenge Convention Convention Intahabhi halki ko English mein kehenge Constituency Constituency Azad khayal ko English mein kehenge Liberals Liberals Wafd ko English mein kehenge Delegation Delegation Umeedwaar ko English mein kehenge Candidate Candidate Hikmat amelik ko English mein kehenge Policy Policy Wafaki ko English mein kehenge Federal Federal Rai dihhanda gaan ko English mein kehenge Electorate Electorate Kishi maksad ke liye Nashur Ushad ko English mein kehenge Propaganda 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 Ya ikdaam ko English mein kehenge Commission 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 Razamandhi ko English mein kehenge Consent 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 Muhalif garao ko English mein kehenge Opposition group Opposition group Pabandhiya ko English mein kehenge Sanctions Sanctions Hhartan ko English mein kehenge Strike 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 Lichli sata ko English mein kehenge Grassroots Grassroots Shikaiat ko English mein kehenge Grievances Grievances Azadiya izhaar ko English mein kehenge Freedom of Speech Freedom of Speech Ahtalafi rai ko English mein kehenge Descent Descent Aagar aapko hiya video pasand aai hai hai Tho isse like comment or share kerna mat phul yega Stay tuned for more interesting videos